हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने YouTube channel learn to tech में। और आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि किस तरीके से हम अपना आधार कार्ड घर बैठे मंगा सकते हैं। अगर आपके आधार कार्ड में आपका कोई मोबाइल नंबर नहीं जुड़ा हुआ है, कोई रजिस्टर मोबाइल नंबर नहीं है, तो बिना OTP, बिना मोबाइल नंबर के भी आप अपना आधार कार्ड घर बैठे मंगा सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, पूरा प्रोसेस हम इस वीडियो में लास्ट तक बताएंगे। तो वीडियो को आपको स्किप नहीं करना है, पूरा वीडियो आपको देखना है और आप बड़े ही आसानी से ये अपना आधार कार्ड अपने घर पे मंगा सकते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो आपको आगे फ्यूचर में मिलते रहें। और कोई भी आपको कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता दीजिएगा, उस टॉपिक पे मैं आपके लिए वीडियो बना दूंगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट, जो आधार कार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट है U I D A I dot G O V dot in पे आपको आ जाना है। यहाँ पर ये सर्च कर लेना है, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप इस पेज पे आ जाओगे। यहाँ पर आने के बाद आपको सबसे पहले नीचे की साइड जाना है और यहाँ पर आपको सबसे पहला ऑप्शन दिखाई देगा जो कि है हमारा गेट आधार का। इसमें आपको क्या करना है, यहाँ मैं आपको दिखा देता हूँ कि नीचे एक ऑर्डर आधार पीवीसी कार्ड का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पे आपको क्लिक करना है। न्यू टैब ओपन होने के बाद हमें कुछ इस तरीके से दिखाई देता है। तो इसके बाद हमें यहाँ पर एक सेकंड वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है ऑर्डर पीवीसी कार्ड, तो इस पे हमें क्लिक करना है और कहीं पे भी क्लिक नहीं करना है। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपको बिल्कुल ही पूरा समझ आ जाएगा किस तरीके से आपको आधार कार्ड डाउनलोड करना है। यहाँ पर मैंने क्लिक कर दिया है। उसके बाद आपको एक इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। इसमें ये जो देख सकते हैं ऊपर इस तरीके से आपका जो आधार कार्ड होगा वो आएगा। तो उसके लिए आपको यहाँ पर ऊपर वाला जो ऑप्शन है इसमें आधार नंबर और एनरोलमेंट नंबर आईडी होती है जो वो दिखने को मिलती है। तो हमें क्या करना है, आधार नंबर पर क्लिक करना है। आधार नंबर पर क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पर अपना आधार नंबर है जो वो आधार कार्ड का जो 12 डिजिट का नंबर होता है उसको यहाँ पर एंटर कर देना है। उसके बाद हमें यहाँ पर जो ये कैप्चा दिखाया हुआ है इसको फिल कर देना है अच्छी तरीके से देखकर मैच करके जो भी है। और उसके बाद हमें यहाँ पर my mobile number is not register, तो ये वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, इसको टिक कर देना है। मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ, मैं अपना डिटेल फिल कर देता हूँ एक बार। यहाँ पर मैंने अपना आधार नंबर डाल दिया है, कैप्चा फिल कर दिया है, my mobile number is not register इस पर भी मैंने क्लिक कर दिया है। इसके बाद यहाँ पर मुझे एक ऑप्शन दिखाई देता है एंटर मोबाइल नंबर, जो यहाँ पर जो हमें मोबाइल नंबर एंटर करना है जो प्रेजेंट टाइम में आपके पास अवेलेबल हो, मोबाइल में आपका चालू नंबर हो, उसको आपको यहाँ पे फिल कर देना है। उसके बाद हमें सेंड OTP पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर मैंने क्लिक कर दिया है तो यहाँ पर आप ऊपर देख सकते हैं OTP जनरेटेड सक्सेसफुली, ये यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई दे गया है। उसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ पर जो एंटर OTP का ऑप्शन है इस पर हमें क्लिक करना है। आपका जिस नंबर को आपने डाला है उस मोबाइल नंबर पर एक OTP आया होगा, उसको आपको यहाँ पे फिल कर देना है। OTP मैंने डाल दिया है। उसके बाद मुझे यहाँ पर टर्म्स एंड कंडीशन का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है इस पर मुझे टिक कर देना है और उसके बाद सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इस तरीके से यहाँ पर ये आपको कुछ नोटिस दिखाई देगा। इसमें क्या है कि लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं कि जो हमें अपना आधार कार्ड है वो डाउनलोड करना है, वो अपने घर पे आएगा। उसके लिए यहाँ पर पचास रुपये का है जो चार्ज लगेगा, जो इंक्लूड होगा, जिसमें जीएसटी भी इंक्लूड होएगा। तो वो हमारा पचास रुपये का आधार कार्ड का है जो पीवीसी कार्ड बन के आएगा हमें घर पे, उसका चार्ज लगेगा। ऑनलाइन आपको यहाँ पे पेमेंट कर देना है, उसके बाद वो आपका पोस्ट के द्वारा घर पे आ जाएगा आधार कार्ड। इसके लिए हमें यहाँ पर इसको डन कर देना है, इसको टिक कर देना है। टिक करने के बाद यहाँ पर नीचे मेक पेमेंट का ऑप्शन आ रहा है, इस पर हमें यहाँ पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमें जो पेमेंट के लिए सारे ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं और यहाँ पर पेमेंट के लिए यहाँ पर पचास रुपये का जो पेमेंट है हमें वो देना है। इसके लिए हमें यूपीआई का यूज कर सकते हैं, नेट बैंकिंग का यूज कर सकते हैं, वॉलेट का यूज कर सकते हैं, कार्ड का यूज कर सकते हैं जिसमें हमारा डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड जो भी हो, तो और जो भी आप पेटीएम का यूज करना चाहे पेटीएम का यूज कर सकते हैं। तो सारे जो पेमेंट के मेथड होते हैं वो अवेलेबल हैं। तो जिस तरीके से आप सूटेबल हो उस तरीके से आप यहाँ पे पेमेंट कर दीजिए। पेमेंट डन होने के बाद आपका जो है आपको रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा और कुछ टाइम बाद आपका कुछ दिन लगेंगे, उसके बाद आपका पोस्ट के द्वारा आपके जो एड्रेस होगा आधार कार्ड का, उसी एड्रेस पर आपका प्लास्टिक का जो कार्ड बन के आएगा वो आधार कार्ड अपना घर पे आ जाएगा। इस तरीके से आप बिना किसी नंबर के रजिस्टर हो या ना हो उसके बिना भी आप अपना आधार कार्ड घर पे घर बैठे मंगा सकते हैं। मात्र पचास रुपये का चार्ज आपको ऑनलाइन पे करना है, जो कि गवर्नमेंट को पे करना है। तो ये था एक हेल्पफुल वीडियो। थोड़ा सा आपको अगर अच्छा लगा हो वीडियो तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा ताकि उनके लिए भी ये वीडियो हेल्पफुल हो और वो भी अपना आधार कार्ड इस तरीके से घर बैठे मंगा सकें। अगर आपको और भी कोई वीडियो चाहिए किसी टॉपिक पर तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मैं कोशिश करूंगा कि आपके जो भी डाउट होंगे सबको क्लियर करके कोई वीडियो बनाऊं जिसमें आपका सारे डाउट क्लियर हो जाएं। तो इस वीडियो में आज के लिए इतना ही। Thank you so much.